हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अभी के इस वीडियो में। अभी के इस वीडियो में हम लोग बात करें class tenth monthly examination October की और class 10th science की। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं और सारे इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को यहाँ से मिलाते हैं। अगर आप लोग इस वीडियो को 50 लाइक करते हैं तो आप सभी के लिए मैं इसका सब्जेक्टिव के आंसर लेकर के आ जाऊंगा। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और साथ ही साथ आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो उससे जुड़ जाइए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं वीडियो। यहाँ से आप लोग का साइंस का ओरिजिनल पेपर स्टार्ट है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग का कल के एग्जामिनेशन में कितना प्रश्न मैच हुआ है। तो चलिए एक एक कर करके हम लोग सारे क्वेश्चन आंसर को देखते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि टोटल कुल 30 क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आप लोग को 25 का आंसर करना है और आप लोग को टेलीग्राम से जुड़ना होगा ताकि आप सभी को मैं यह क्वेश्चन पेपर प्रदान कर सकूँ। पहला क्वेश्चन है कि कोई विद्युत धारावाही सीधी लंबी प्रणालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र के क्या होता है, तो इसका हो जाएगा सभी बिंदुओं पर समान होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पहला का ए है। दूसरा है कि विद्युत चुंबक का क्रोड बनाने के लिए उप-, सबसे उपयुक्त सामग्री क्या है, तो ये होगा नरम लोहा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 2 का, ठीक है। अगला हम लोग देखेंगे तीसरा नंबर सवाल, वो है ए मीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है, तो ए मीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, तो 3 का ए आप लोग का हो गया। अगला है प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है ओम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला हम लोग देखेंगे पांचवा नंबर सवाल, तो वो है आप लोग का जब किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तब कौन, अ, आवागमन करता है, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इलेक्ट्रॉन। अगला यहाँ पर हम लोग देखेंगे छठा नंबर सवाल है, ये छठा नंबर सवाल है, वो बोलता है आप लोग का विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है, तो विभवांतर का एसआई मात्रक होता है वोल्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला हम लोग चलेंगे सातवां नंबर सवाल की ओर, तो सातवां नंबर सवाल आप लोग का यहाँ है, निम्नलिखित में से किसमें धन और ऋण आ, का चिन्ह अंकित नहीं होता है, तो इसमें आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यहाँ हो जाएगा आपका प्रतिरोधक में। अगला निम्न में से कौन चुंबक को आकर्षित नहीं करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पीतल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 8 का सी हो जाएगा करेक्ट। नौवां नंबर हम लोग सवाल यहाँ पे देखेंगे, बोलता है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, तो इसका हो जाएगा आपका option number A V square R. अगला है टंगस्टन निम्न में से किस ताप पर पिघलता है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 35,000 डिग्री सेल्सियस पर। अगला हम लोग 11वां नंबर सवाल देखेंगे, तो यहाँ पर है प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक यौगिक का नाम क्या था, तो यह था अमोनिया, सॉरी, अ, यूरिया, अ, जो कि आप लोग का हो गया N H two C O N H two. अगला हम लोग देखेंगे तो जल के अणु का सही इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना क्या है, तो इसका जो सही इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना होगा वो हो जाएगा आपका, अ, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट अगला हम लोग देखेंगे तो अगला सवाल आप लोग का है तेरहवा नंबर सवाल, वो है यहाँ पर C H two C C S three C H two C H और double one C H two, यानी कि अगर आप लोग देखिएगा तो सी थ्री और H five sorry C four और एच आपका हो जाएगा, यहाँ पे होगा तीन तीन छः छः दो आठ, सी फोर एच एट, यानी कि हो जाएगा आपका ब्यूटेन ब्यूटाइन, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा एक मिनट, ब्यूटेन ब्यूटीन ब्यूटीन, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा। चौदहवा नंबर चौदहवा नंबर हम लोग देख रहे हैं तो इथाइन का सूत्र कौन होगा, तो इथाइन जो है ट्रिपल बॉन्ड में होता है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर है पंद्रहवा नंबर सवाल, यहाँ पे आप लोग को मिलेगा C S three C H C S three C S three O H और C S three O C H three किस प्रकार के समावयवी है, तो ये हो जाएगा आपका श्रृंखला समावयवी। अगला हम लोग देखेंगे सोलहवां नंबर सवाल, तो वो है आप लोग का निम्न में से कौन सी गैस वेल्डिंग में प्रयुक्त की जाती है, तो यहाँ पे इसका हो जाएगा अगला सोलह का जो यहाँ पे हम लोग ऑप्शन देखेंगे वो हो जाएगा आपका एथीन सॉरी एसिटिलीन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है बक मिस्टर फुलेरिन किस तत्व का अपरूप है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कार्बन का। अगला हम लोग अठारहवें नंबर सवाल की ओर चलेंगे तो यहाँ पर आप लोग का अठारहवां नंबर सवाल है वो है आप लोग का पेंटेन में सहसंयोजक बंधों की संख्या कितनी होती है। तो पेंटेन की अगर बात करिएगा सहसंयोजक बंधों की संख्या, तो पेंटेन में होती है आपके बारह। नेक्स्ट अगला हम लोग देखेंगे तो पेंसिल लीड मुख्य रूप से बनाई जाती है किस चीज़ से, तो ग्रेफाइट से, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला निम्न में से कौन हाइड्रोकार्बन कमरे के ताप पर ठोस होता है, तो ये हो जाएगा कमरे के ताप पर ठोस होने के लिए आपका ये हो जाएगा आपका option number B C twenty H forty two. अगला इक्कीसवां नंबर सवाल हम लोग देखेंगे तो इक्कीसवां नंबर सवाल आप लोग का यहाँ पर है निम्नलिखित में से कौन उत्पादक है, तो उत्पादक इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि घास। अगला है ओजोन परत का अवक्षय का कारण क्या है, तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि सी एफ सी। तेईसवां नंबर हम लोग सवाल देखेंगे तो यह निम्नलिखित में से कौन एक आहार श्रृंखला है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी घास, बकरी और मनुष्य। यहाँ अगला हम लोग चौबीसवां नंबर सवाल देखेंगे तो चौबीसवां नंबर आप लोग का है आ, वन पारिस्थितिकी तंत्र में हिरण किस स्तर पर है, तो वन पारिस्थितिकी तंत्र में हिरण जो है प्राथमिक स्तर पर है, यानी कि ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। पच्चीसवां नंबर सवाल की ओर हम लोग चलेंगे तो मनुष्य एवं तिलचट्टा निम्नलिखित में से किस श्रेणी के जंतु होते हैं, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि सर्वाहारी के। अगला हम लोग देखेंगे छब्बीसवां नंबर सवाल, निम्न में से कौन जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ है, तो इसमें आप लोग को जो दिया गया है कागज निम्नीकरणीय है, लकड़ी भी है, लेकिन डीडीटी नहीं होता है, तो इसलिए इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि डीडीटी। अगला है ओजोन का आणविक सूत्र क्या होता है, तो ओजोन जो होता है वो ओ थ्री होता है, यानी कि तीन ऑक्सीजन के मिलने से बनता है। अगला अट्ठाईसवां नंबर हम लोग सवाल देखेंगे तो पारितंत्र का अजैव घटक कौन सा है, इसमें आप लोग को अजैव खोजना है तो ये हो जाएगा इनमें से सभी, क्योंकि वायु भी अजैव है, वर्षा भी अजैव है, मृदा भी अजैव है। अगला हम लोग देखेंगे उनतीसवां नंबर सवाल, तो उनतीसवां नंबर सवाल आप लोग का इधर है, उत्पादक भोजन बनाने के लिए कौन सी प्रक्रिया करते हैं? तो उत्पादक जब भोजन बनाते हैं उस प्रक्रिया को कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। अगला है कि कौन सा पदार्थ का अपघटन पर्यावरण में नहीं हो सकता है? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कौन कौन सा दिया गया है। तो इसमें आप लोग का हो जाएगा प्लास्टिक का जो है अपघटन पर्यावरण में नहीं हो सकता है, ये पर्यावरण में हमेशा बने हुए रहते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों ने यह वीडियो पूरे देखा। इस वीडियो में हम लोगों ने पूरे के पूरे क्वेश्चन आंसर को देखा है। आप लोग अगर अभी तक अगर हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो जुड़ जाइए, और साथ ही साथ आप लोग से रिक्वेस्ट होगा कि आप सभी हमारे नए चैनल को विजिट करिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और वहाँ से आप लोग उसको जा कर के उस चैनल को देखिए और वहाँ पे जा कर के अपना एक प्यारा सा कमेंट करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि अन्य लोगों को भी पता चल सके। यहाँ पे जो है आप लोगों को सटीक क्वेश्चन का आंसर बताया जाता है और सभी का सभी क्वेश्चन आप लोगों का सही होता है। जो क्वेश्चन गलत होने वाला रहता है हम उसको यहाँ पे छोड़ देते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी इस वीडियो को शेयर करिएगा, और क्योंकि अभी अगर देखिएगा तो चैनल का व्यूज काफ़ी डाउन जा रहा है। तो आप लोग अगर इस वीडियो को लाइक करिएगा और इसको शेयर करिएगा तो इसका व्यूज थोड़ा अप हो जाएगा। तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए और अपने दोस्तों को जो है यहाँ पे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए। तो धन्यवाद, आप लोग से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।